गुम्फिर करके फिर तनावा गया अब ये तलाव से बुक्ती कैसे हो हीपोक्रसी की भी सीमा होती बारिस की बुंदे तो वैसे भी कभीयों की पसंदीदा रही हैं लेकिन इस बार उन्होंने सरकारों की पोल खोल दी करनाटक के उत्तर करनट जिले में जैसे ही मुश्लाधार बारिस शुरू हुई काली नदी के उपर बना पुल धडाम से डह गया यह पुल उस राश्टिय राजमार्ग 66 का हिस्स्ता था जिस पर देश भर के लोगों का आवा गमन निर्बाद रूप से चलता रहता था अब सोशल मीडिया पर लोग इस पुल की तराश्टी का वीडियो सेयर कर रहे हैं और इसे लेकर तरह तरह के कयास भी लगा रहे हैं कुछ लोग इसे मोधी सरकार की गलती बताते हुए कह रहे हैं अरी ये पुल तो मचबूत होना चाहिए था बारिस का क्या वो तो हर साल आती है मैं दूसरी और कुछ कांग्रेस के समर्ता का हैं जो बड़ी कंभीता से कहते हैं कि भाई या तो हमारी पुरानी सरकार का काम था लेकिन मौजूदा सरकार देख भाल में फिसड़ी सावित हुई है सोसल मीडिया के इस महायुद में एक बात तो साफ है चाहे पुल किष्णे भी बनवाया हो लेकिन उसकी देख रेक करने वाली मौजूदा सरकार की जिम्मेदारी जरूर बनती है एकुजर ने कहा कि सरकार को चाहिए था कि इस पुल को मांसून के आने से पहले ही रेन कोट पहना देती अब अगर तारगी का अधार पर देखें तो यह ट्रेजदी नस सिर्फ पुल की है बलकि मौजूदा सरकार की भी है बारिस का तो कोई दोस्ट नहीं उसने बस वही किया जो उसकी आदत में सामिल है पानी गिराना दोस्तों नेताओं कहा जिन्होंने पुल की चुनावी वादों की तरह कमजोर बनाया तो जनाब यह गटना बता रहे है कि मौसम चाहे जो भी हो सरकार की जिम्मेदारी हमेशा ठीकी रहती है पुल टूटे पानी बह जाए या वोटर नाराज हो जाए हर हाल में सरकार को तयार रहना चाहिए आखिरकार अब पुल ठा है तो बारिस में बहाने भी ढूड़े जाएंगी बारिस की इस पॉलिटिकल बारिस में जनता भी गई है और नेताओं के सिर पर बादल मनरा रहे हैं चलिए देखते हैं इस बार किसके ब्लेन रन्वे पर कितना पानी जमा हो सकता है जाल दोस्तों वाइरल हो रहे हैं पुल की इस घटना को आप किस मज़र से देखते हैं आप अपनी डाय कोमेंट में साजा करें और अच्छे वीडियोज को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें धन्वाद